बद्दी में इस वक्त हड़कंप मचा हुआ है, क्योंकि बद्दी में पाकिस्तान के नाम से ऑर्डर डिलीवर हो रहे हैं। जी हाँ, हिमाचल प्रदेश के सोलन जिले का सबसे बड़ा औद्योगिक क्षेत्र बद्दी चर्चा का विषय बना हुआ है और चर्चा में है यहाँ की पाकिस्तान कॉलोनी, जो कि कागजों और रिकॉर्ड में नहीं है, लेकिन फिर भी ऑनलाइन शॉपिंग में बाकायदा पाकिस्तान कॉलोनी के नाम पर कुरियर डिलीवर हो रहे हैं। दरअसल बद्दी के भूपनगर क्षेत्र के एक भवन में रह रहे कुछ लोग ऑनलाइन शॉपिंग कर रहे हैं। वे डिलीवरी में पाकिस्तान कॉलोनी का पता दर्ज कर रहे हैं, जबकि जगह का नाम ऐसा नहीं है। लंबे समय से पाकिस्तान कॉलोनी के पते पर ही डिलीवरी के ऑर्डर आ रहे हैं। इससे जांच एजेंसियों की कार्यप्रणाली पर सवाल खड़े हुए हैं। वहीं लोग भी हैरान हैं। अलग अलग ऑनलाइन शॉपिंग कंपनियों के डिलीवरी ऑर्डर यहां पाकिस्तान कॉलोनी के पते पर आ रहे हैं। सोमवार को जब एक कुरियर कंपनी का बिल इनवॉइस लोगों के मोबाइल फोन पर वायरल हुआ तो मामले का खुलासा हुआ। बता दें, इसको लेकर पुलिस अधीक्षक कार्यालय बद्दी में शिकायत पत्र भी सौंपा गया है। हालांकि पुलिस शिकायत मिलने की बात से इनकार कर रही है। उधर कंपनियों के कर्मचारियों का कहना है कि ऑनलाइन शॉपिंग का ऑर्डर देते समय ग्राहक ही अपना पता दर्ज करता है। कंपनियां इनवॉइस पर एड्रेस दर्ज करती हैं। उन्हें भी पाकिस्तान कॉलोनी देकर काफी अटपटा लगा और विरोध भी कर चुके हैं। उधर इनवॉइस में दर्ज नंबर पर भी कई बार संपर्क करने की कोशिश की गई, लेकिन किसी ने फोन नहीं उठाया। खबर का पता चलने पर लगा कि ये किसी से गलती से हुआ होगा, लेकिन जब कुरियर कंपनियों से पता किया गया तो जानकारी मिली कि इस स्थान पर इसी नाम से कुरियर जा रहे हैं। दून विधानसभा क्षेत्र की थाना पंचायत के भूपनगर क्षेत्र में बड़े भवन में कई कमरे हैं। वहां जब भी कोई कुरियर जाता है तो उस पर पता पाकिस्तान कॉलोनी होता है। ये कृत्य सहन नहीं होगा। इस सारे मामले की शिकायत एसपी बद्दी को दी गई और जांच की मांग की गई है। एसपी बद्दी मोहित चावल का कहना है कि इस तरह की शिकायत उन्हें नहीं मिली है। अगर उनके कार्यालय में किसी कर्मचारी या अधिकारी को इस मामले को लेकर शिकायत की गई होगी तो मामले में उचित कार्रवाई की जाएगी।